So hello and welcome back everyone to this another video. छोटा सा डाउट है हर स्टूडेंट के दिमाग में जो कि एग्जीक्यूटिव लेवल पे अभी उठ चुके हैं C S E T crack करने के बाद One Day Orientation Program को लेके। अब One Day Orientation Program को लेके स्टूडेंट को डाउट है कि सर ये जो one day, One Day Orientation Program है इसको हम लोग कैसे करें, इसके इसको हम लोग कैसे करें, यही डाउट है ना। अब बात यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट का, अच्छा कहाँ पे होता है ये पहले मैं एक क्लियर कर दूं आपको, ठीक है। दो जगह पे होता है ये, एक होता है आपके आई सी एस आई चैप्टर में, नियरेस्ट आई सी एस आई चैप्टर में। ये चैप्टर का मतलब क्या होता है, आई सी एस आई का ऑफिस, ठीक है। आपके आस पड़ोस कहीं पर भी नियरेस्ट, अगर आपके सिटी में नहीं है तो नियरेस्ट सिटी में तो होगा, समझ में आ रहा है, वो समझ में आ रहा है। आपके टाउन में नहीं है तो नियरेस्ट टाउन में होगा, कहीं तो होगा नियरेस्ट वाला, समझ में आ रहा है। उस चैप्टर में होता है ये One Day Orientation Program. और दूसरा होता है ऑनलाइन, ठीक है, दूसरा होता है ऑनलाइन। अब बात ये है कि अपने को सिलेक्ट कैसे करना है कि अपने को ये करना है या फिर ये करना है, अपने को ऑनलाइन देना है या फिर चैप्टर में, चैप्टर में जाके करना है, समझ में आ रहा है। अपने को सिलेक्ट कैसे करना है, जब आप लोग एग्जीक्यूटिव के लिए, जब आप लोग एग्जीक्यूटिव के लिए रजिस्ट्रेशन कराते हो तब आपको उसी रजिस्ट्रेशन फॉर्म में एक ऑप्शन मिलता है One Day Orientation Program का। वहाँ पे जब आप क्लिक करते हो तब आपको बहुत सारा स्टेट्स जो है, सिटी जो है उसका नाम दिखाता है, तो आप कहीं ना कहीं पे सिलेक्ट कर लेते हो। लेकिन एकदम लास्ट पे एक ऑप्शन रहता है ऑनलाइन वाला, ठीक है, ऑनलाइन वाला। तो जो बच्चे ऑनलाइन सिलेक्ट करते हैं उनका तो ऑनलाइन हो जाएगा, और जो बच्चे आई सी एस आई चैप्टर सिलेक्ट किए उनका आई सी एस आई चैप्टर में होगा। अब मज़ेदार बात यह है कि आई सी एस आई चैप्टर में जब आप कॉल करते हो तो बहुत सारे आई सी एस आई चैप्टर है जो कि बंद हो चुके हैं, बहुत सारे आई सी एस आई चैप्टर ऐसे हैं जो फ़ोन पिकअप नहीं करते, बहुत सारे आई सी एस आई चैप्टर ऐसे हैं जो बोलते हैं कि हम लोग तो One Day Orientation Program नहीं कराने वाले, यहाँ पर ऑनलाइन कर लीजिए आप, समझ में आ रहा है ना, ये बात है। अब मेरे को पता नहीं ऑल ओवर इंडिया कौन से आई सी एस आई चैप्टर में हो रहा है One Day Orientation Program, लेकिन मैक्सिमम या फिर मैं अगर आपको बताऊं तो 99.99% I C S I chapters One Day Orientation Program नहीं करा रहे। वो लोग बोल रहे हैं कि आपको ऑनलाइन ही कर लेना होगा, ठीक है। अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स जो एग्जीक्यूटिव में आ चुके हैं ऑनलाइन, समझो ऑनलाइन कैसे करना है।
ऑनलाइन करने के लिए आपको एक आईडी मिलना चाहिए होगा टीसीएस का। तो इसका जो है टीसीएस का एक आपको पासवर्ड भेजा होगा आईसीएसआई ने, ठीक है। तो आई टीसीएस वाले पोर्टल में आपको जाना है। टीसीएस वाले पोर्टल में जा, आप चले जाओगे, वहाँ पर सर्च ऑप्शन में आपको सर्च करना होगा one day orientation program, one day orientation program search option में, ठीक है। फिर आपका ओरिएंटेशन का वीडियोस दिखाई देगा, ठीक है, वीडियोस दिखाई देगा। आपको इसी वीडियोस को देख लेना है। अगर आपने इस वीडियोस को देख लिया तो आपका ओरिएंटेशन कंप्लीट हो जाएगा। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत, सिर्फ आपको वीडियोस देख के कंप्लीट करके रखना है। क्या मैं ये फ़ोन में कर सकता हूँ, फ़ोन में देख सकता हूँ? हाँ जी, आप फ़ोन में भी दे सक, देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। ये हो गया बात। अब मेन प्रॉब्लम में आते हैं हम लोग। मेन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका टीसीएस वाले पोर्टल में One Day Orientation Program नहीं दिखा रहा है। समझ में आ रहा है? कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका दिखा रहा है और कुछ कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनका नहीं दिखा रहा है One Day Orientation Program का। समझ में आ रहा है? तो उन बच्चों को क्या करना होगा? सर डरने का बात है, डरने का एकदम बात नहीं है, क्योंकि पहले जो एक नियम था ना कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको कर लेना होगा क्या One Day Orientation रजिस्ट्रेशन के पंद्रह दिन के अंदर अंदर, वो अभी एप्लीकेबल नहीं है फ़िलहाल, ठीक है। और उसके अलावा अभी आपको क्या करना होगा कि आपको एक कंप्लेंट ड्रॉप करना होगा, ठीक है, आईसीएसआई को कंप्लेंट ड्रॉप करना होगा। उस कंप्लेंट में आपको अपना रजिस्ट्रेशन आईडी जो है, उस कंप्लेंट में आपको क्या करना होगा, आपने आपका जो रजिस्ट्रेशन, ठीक है, रजिस्ट्रेशन आईडी है वो आपको डालना होगा। फिर आपका जो आ, सारे डिटेल्स है वो वहाँ पर डाल के आपको वहाँ पर बोलना होगा कि आपका जो One Day Orientation Program का जो वीडियोस है वो शो नहीं हो रहा है आपके टीसीएस पोर्टल में। समझ में आ रहा है? तो इसका वो लोग समाधान निकाल दें। तो वो लोग जो है उसका समाधान निकाल देते हैं। वो लोग आपको कहेंगे कि कुछ दिन वेट करो, अपने आप आ जाएगा, या फिर वो लोग आपको कोई सोल्यूशन निकाल के दे सकते हैं। क्या मुझको डरना है इस चीज़ को लेके? एकदम नहीं डरना है। आपको सिर्फ कॉन्शियस रहना है कि मेरे को करना क्या है अभी इस मोमेंट पे। समझ में आ रहा है ना? तो यही बात है, आप कॉन्शियस रहो कि आपको करना है One Day Orientation Program, लेकिन डरो मत क्योंकि आपका शो नहीं कर रहा है तो मेरे को डरना है, पैनिक करना है। मेरे को आज के डेट में कम से कम सौ बच्चों ने मैसेज किया है, कॉल किया है कि सर मेरा One Day Orientation Program नहीं हो पा रहा है। समझ में आ रहा है?
तो इतने सारों बच्चों का तो देखो आप अकेले नहीं हो, सारे बच्चों का नहीं हो पा, पा रहा है। अभी जितने बच्चों ने मेरे को कांटेक्ट किया सिर्फ वो, उसके अलावा बहुत सारे बच्चे हैं। आपको सिर्फ एक चीज़ ध्यान में रखना है, आप जैसे ही रजिस्ट्रेशन करा लेते हो, इस देखो ये टीसीएस अभी बहुत सारे बच्चे जिन्होंने हाल फिलहाल रजिस्ट्रेशन कराया है और वो लोग सोच रहे कि सर मेरा टीसीएस वाला पासवर्ड आईडी नहीं आया है। अगर आपका टीसीएस वाला आईडी पासवर्ड नहीं आया है तो आप एक बार आपका रजिस्ट्रेशन स्टेटस चेक करो कि आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है कि नहीं कम्प्लीटली, ठीक है। अच्छा सुनो, बात सुनो, टीसीएस आईडी पासवर्ड आने में कभी कभार 15 से 20 दिन लग जाता है, आपके रजिस्ट्रेशन से 15 से 20 दिन लग जाता है। अगर 20 दिन से ऊपर हो रहा है तो एक कंप्लेंट ड्रॉप करो, ठीक है, एक कंप्लेंट ड्रॉप करो। आपने जो रजिस्ट्रेशन कराया उसका रिसीट होगा आपके पास, ई रिसीट होगा, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में कोई पीडीएफ वगैरह कुछ होगा, उसको आपको कंप्लेंट पोर्टल में जब आप जाओगे वहाँ पे उसको अटैच कर देना और आपको बोलना है कि आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, आईसीएसआई कॉन्फर्मेशन भी आया है, लेकिन टीसीएस पासवर्ड नहीं आया है। अगर आपका टीसीएस पासवर्ड नहीं आया है तो टीसीएस पासवर्ड सबसे पहले आपको लेना होगा आईसीएसआई से। कैसे लोगे? कंप्लेंट ड्रॉप करो, वो लोग देख देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा उसमें। कंप्लेंट ड्रॉप करो आप सबसे पहले, ठीक है, और अच्छे से लिखना है। ओके, आपका प्रॉब्लम क्या है, ऐसे सिर्फ मतलब छोटा छोटा लिख के मत आ जाना। पहले अपना रजिस्ट्रेशन आईडी देना कि मेरा ये रजिस्ट्रेशन आईडी है, इस डेट पे मेरा रजिस्ट्रेशन हुआ है और उसके बाद मेरे को टीसीएस वाला जो है इतना दिन हो रहा है, टीसीएस वाला कुछ नहीं आया है। समझ में आ रहा है? तो ये आपको करना है। एक बार आपको टीसीएस वाला आईडी पासवर्ड मिल जाए तो टीसीएस वाले आईडी पासवर्ड में कैसे जाना है नहीं जाना है वो मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, उसको देख लेना है, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। वहाँ पे आपको शो करेगा One Day Orientation Program, ठीक है। जिन बच्चों का One Day Orientation Programs के वीडियो शो नहीं हो रहे हैं उनको मैं बोल दूं, आपको भी एक कंप्लेंट ड्रॉप करना है आईसीएसआई को और बोलना है कि मेरा One Day Orientation Program का जो कंटेंट है वो शो नहीं कर रहा है, वीडियोस प्लीज़ भेज दीजिए। समझ में आ रहा है? थोड़ा टाइम लेंगे वो लोग, लेकिन भेज ज़रूर देंगे। कोई भी सोल्यूशन होगा तो भेज ज़रूर ज़रूर देंगे। समझ में आ रहा है? कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अभी सुनो बात, ये जो टीसीएस वाला पोर्टल है इसमें आपका प्री टेस्ट भी हो जाता है। तो लगे हाथ में प्री टेस्ट का भी बोल दूं, प्री टेस्ट जो है ना वो आपको टीसीएस वाले पोर्टल में ही प्री टेस्ट कंप्लीट कर देना है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर मेरे को तो सिर्फ एक ग्रुप देना है जून में, तो मैं क्या, मेरे को क्या दोनों ग्रुप का, दोनों ग्रुप का प्री टेस्ट देना होगा? नहीं, अगर आप एक ग्रुप दे रहे हो तो उसी ग्रुप का प्री टेस्ट दो आप, जिस ग्रुप का आप एग्जामिनेशन देने वाले हो जून में। समझ में आ रहा है? क्या सर मैं दोनों ख़त्म करके रख सकता हूँ या बाद में मेरे को फिर से कंप्लीट करना होगा? नहीं नहीं नहीं, आप अगर चाहो तो दोनों अभी ख़त्म करके रख सकते हो, बाद में दोबारा करने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप फेल भी हो जाओ एग्जामिनेशन में तब भी आपको प्री टेस्ट दोबारा देने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप जून अटेम्प्ट क्रैक नहीं कर पाए तब भी आपको प्री टेस्ट जो है दिसंबर के लिए दोबारा देने का ज़रूरत नहीं है। समझ में आ रहा है ना? एक बार ही देना होता है प्री टेस्ट। इतना क्लियर हो चुका है।
हाँ जी, One Day Orientation Program का ये कुछ क्वेश्चंस थे बहुत सारे स्टूडेंट्स का, बहुत टाइम से क्वेश्चंस था कि मेरे को करना क्या है, सोल्यूशन क्या है, तो मैं सोल्यूशन लेकर आया हूँ। आप ये करो, प्रोसेस करो, ठीक है। उसके बाद अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, मैं कोशिश करूँगा रिप्लाई करने के लिए हर कम, हर कमेंट को, ठीक है। Thank you so much everyone, happy learning guys, bye bye, take care.